विपक्ष का बवाल प्रधानवंत्री के सवाल आज हम इसी मुद्दा पर चर्चा करेंगे आज से बज़ट सतर की शुरुवात हुई है सतर की शुरुवात की पहले दिन पियेम मोधी ने विपक्ष को नसीहत भी दी विपक्ष से अपील भी की, विपक्ष पर हमला भी किया उन्होंने पिछले सत्र का हवाला देते हुए कहा कि देश की चुनी हुई सरकार की आवास दमाने की कोशश हुई धाई घंटे तक प्रदानोंती मोधी का गला घोटा गया पिये मोधी के हमले पर विपक्ष ने पलटवार किया आज भी सदन में विपक्ष का हंगामा और बवाल जारी रहा हला बोल में आज हम इसी सवाल पर चर्शा करेंगे क्या बजट सत्र का मूड सेट हो गया है क्या ये सत्र एक बार फिर से हंगामेदार होगा पहले ये रिपोर्ट देखिए फिर हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़ रहे हैं जिसमें से दो सांसद राज्योसभा के हमारे साथ जुड़ रहे है जोक्टर सुदान चित्रिवेदी राश्य प्रवक्ता सांसद राज्योसभा के बीजेपी की तरफ से तो प्रयांका चतुरवेदी, राज्यसभा सांसत, शिवसेना, उदव, बाला साहब ठाकरे गुट कियों हमारे साथ चोंगी, सुरेंद राजपूत प्रवक्ता कॉंग्रिस पार्टी के, लेकिन पहले ये रिपोर्ट संसत के मौनसून सत्र में प्रिधानमंची नरेंद्र मोदी ने आज शिरुवात की एक आग्रह के साथ तो कई हमलों के साथ दी आग्रह ये की नए सांसत हैं, उन्हें बोलने दीजे, ये बजट सत्र 2047 के विक्सित भारत का सत्र होगा साकारात्मक योगदान दीजे, तो हमला उस रवये पर जब लोगसभा में उनके सम्बोधन के दोरान विपक्ष लगता धाई घंटे तक नारे बाजी करता रहा था और ये बजट 2047 जब आजादी के 100 साल होंगे, तब बिक्सित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसे ने राह दिखाने का प्रयास्त किया, किसे ने गुरुमरा करने का प्रयास्त किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ, डाई घंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का, उनकी आवाज को रोकने का, उनकी आवाज को दबाने का, लोगतांत्री परमपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है, और इसका कोई पश्याता अब तक नहीं है। प्रधान मंत्री जी नेसेसरी कुछ ज्यादा ही भावुक बनने की कोशिश कर रहे हैं, वो तो नॉन बालोजिकल इंटिटी है ना, कमाल की बात करते हैं, थायस मंगल सुत्र मुझरा से किसका गला गोटा जा रहा था, प्रधान मंत्री जी मैं बार बार कहता हूँ, जब करोड देशवासियों का गला, दस साल से मोधी जी ने घोट रखा है, कभी अपने जहन में जहांक कर उसकी भी बात देख लें, और जहां तक संसद का सवाल है, संसद का तिरसकार, संसद की अंदेखी, और संसद को एक तरह से कट पुतली बनाए रखने का काम, वो प्रधान मंत्री मोधी जी ने किया है, मनीपूर के उस संसद को दे दें, जिसके छेतर में इतनी गंबीर वारदाते हुई है, इतनी गंबीर हिंसा हुई है, उसी को मौका नहीं दिया, तो मनीपूर की बात कैसे निकल के सामने आएगी, बस दो मिनिट की बात थी, अगर दो मिनिट वो मान जाते तो धाई घंटे ह समाजवादी पार्टी ने कहा संसद में हंगावा बीजेपी के संसद ही करते हैं अधिए संसत कि कारवाही श्रू होते ही नीट परीक्षा को लेकर वपक्ष्ने सरकार को घेरा है वपक्ष के नेता राहूं गाली ने सवाल उठाए तो शिक्षा वंतरी ने भी जवाब तिया इस अब्बेस तो अब्स जावाब ते xam in our examination system this is not just a question of need it is in all the major examinations now the minister has blamed everybody except himself स्वाजवादी पार्टी के मुख्या घिलेश आदम ने आरोप लगाया है कि सरकार ने पेपल लीग का रिकॉर्ड बनाया है तो जवाब शिक्षा मंत्री ने उन्हें भी दिया लगातार अखवार और सीबियाई की जाज के बाद चीजें सामने आ रहे हैं लोग पकड़े जा रहे हैं जेल भेजे जा रहे हैं मैं अद्धेश मोदे आपके माद्यम से पूछना चाहता हूँ मंती जी से क्या सेंटर वाइज जिन बच्चों को सबसे ज़्यादा नम्मर मिले हैं क्या उसकी सुची जारी करेंगे अभी अभी सुप्रीम कोट में चल रहा है केस सुप्रीम कोट ने अडर दिया पूरा विद्यारितियों की सुची को वेब साइट में उपलब्ध करा दो विपक्ष अक्सर संसद में माइक बंद करने का अरोप लगाता है, आज के इंद्रेमंत्री निम्ला सीतारमन की भी माइक बंद भी वजट सत्र के पहले दिन संसद में तना तनी दिखी बवाल दिखा, लेहाजा ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि सत्र एक बार फिर हंगामिदार होगा, आज तक ब्योंगे